ये गीता का घर है। गीता की मम्मी सुबह सुबह घी निकाल रही है। नानी माँ, ये आप क्या कर रही है? मायरा, मैं घी निकाल रही हूँ, तुम बैठकर देखो ना। नानी माँ, मुझे दीजिए, मैं घी निकाल देती हूँ। मायरा, मैंने कहा ना, तुम बैठकर देखो, तुमसे नहीं होगा। नानी माँ, आप मुझे कुछ करने क्यों नहीं देती है, मुझे भी सीखना है। नहीं मायरा, तुम अभी पढ़ाई करो, ये सब बड़ों का काम है। ठीक है नानी माँ, मैं पढ़ाई ही करूँगी। अरे राधा को पानी लाने के लिए बोले थे, राधा कहाँ रह गई? यहाँ कल पर भीड़ लगी हुई है। अरे आप लोग जल्दी जल्दी पानी भरकर यहाँ से जाइए, मुझे भी पानी लेना है। मीना दीदी उसी वक्त पानी लाने के लिए बोली थी, वो मेरा इंतजार कर रही होगी। राधा क्या बताए, गांव में सारे कल के पानी सूख गए हैं, इसलिए तुम्हारे कल पर आना पड़ा। हाँ राधा, गर्मी के कारण सारे कल के पानी सूख रहे हैं। हाँ चंपा दीदी, बहुत बुरा हो रहा है, पता नहीं क्या होने वाला है। सारे लोग गीता के कल पर पानी भरने आए हुए हैं। इधर गौरी भी आ गई है पानी पीने, और गौरी के बच्चे भी आ गए हैं।
अरे गौरी भी पानी पीने आ गई है, अच्छा मैं इसे अभी पानी पिला देता हूँ। गौरी ये लो पानी पियो।
गौरी पानी पीकर खुश हो जाती है। अब गौरी के बच्चे भी पानी पीने जा रहे हैं। गौरी पानी पीकर वहां से चली जाती है। गीता, अब मैं भी चलती हूँ। राधा, अब तुम पानी भर लो। इतना कहकर चंपा वहां से चली जाती है। शिल्पा रुको।
राधा मौसी जल्दी पानी भर लीजिए, मुझे कल पर नहाना है।
हाँ मैं अभी पानी भरकर यहाँ से जाती हूँ, आप आराम से नहा लीजिएगा। गीता कल चलाओ। राधा और गीता वहाँ से चली जाती है।
चलो सभी लोग तो चले गए, अब मैं आराम से नहा लेता हूँ। अरे नहीं, मुझे इतने सारे कपड़े भी धोने हैं। पहले क्या करूँ, नहा लूँ या कपड़े धो लूँ? पहले नहा ही लेता हूँ, बाद में कपड़े धो लूँगा। बहुत ज़्यादा गर्मी लग रहा है। मैं कार्तिक के कल पर जाकर नहा लेता हूँ, मेरे कल के पानी तो सूख गए हैं। कहीं ऐसा ना हो कि कार्तिक के भी कल का पानी सूख गया हो।
अरे कार्तिक तो नहाने बैठा है, इसका मतलब कार्तिक के कल से पानी आ रहा है। अरे रोहन तुम? हाँ कार्तिक, मैं तुम्हारे कल पर नहाने आया हूँ, मेरे कल का पानी सूख गया है। क्या तुम्हारे कल से भी पानी नहीं आ रहा है? हाँ कार्तिक, गांव में किसी के कल से पानी नहीं आ रहा है, सिर्फ तुम्हारे कल से ही पानी आ रहा है।
इधर पानी में एक कीड़ा गिर गया है, शायद उसे भी बहुत तेज प्यास लगी है। इधर रोहन और कार्तिक नहाने लगते हैं।
अरे वाह, तुम्हारे कल का पानी कितना ज्यादा ठंडा है, मन तो कर रहा है दिन भर नहाते रहूं। नहीं रोहन, ज्यादा पानी बर्बाद नहीं करते हैं, चलो जल्दी नहाकर यहाँ से चले।
इधर रवि और नैन्सी मिलकर ताजमहल बनाए हैं। भैया, हम दोनों ने मिलकर कितना अच्छा ताजमहल बना दिया।
हाँ नैन्सी, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है कि हम दोनों ने मिलकर इतना अच्छा ताजमहल बना दिया। अब तो मैं सारे बच्चों को दिखाऊंगा, सारे बच्चे मिलकर हम दोनों की तारीफ करेंगे। <laughs>
हाँ भैया, सबसे पहले मायरा हर्ष को दिखाएंगे, वो दोनों हम दोनों का बहुत ज्यादा मजाक उड़ाते हैं।
हाँ नैन्सी, तो ऐसा करते हैं, सबसे पहले मायरा हर्ष के ही घर चलते हैं।
हाँ भैया, चलिए मायरा हर्ष के घर चलते हैं, उसके बाद सारे बच्चों को बुला कर लाएंगे।
हाँ चल नैन्सी, मायरा हर्ष तो देखते ही रह जाएंगे। <laughs>
रुकिए भैया, कितना आगे चले गए।
नैन्सी, ये तालाब कितना अच्छा लग रहा है ना?
हाँ भैया, ये तालाब बहुत ही अच्छा लग रहा है, क्योंकि इस तालाब को मैंने जो साफ किया है।
हाँ चल नैन्सी, मायरा हर्ष के घर चलते हैं, वरना बहुत देर हो जाएगी। सभी बच्चों को पहले ताजमहल दिखा देते हैं, उसके बाद इस तालाब में सारे बच्चे मिलकर नहाएंगे, बहुत ही अच्छा लगेगा।
ये ये हुई ना बात भैया, चलिए जल्दी चलते हैं। मुझे तो इस तालाब में अभी से ही नहाने का मन कर रहा है।
अरे प्रीति, तुम भी आ गई हो, क्या तुम नहाने जा रही हो इस तालाब में?
हाँ, मैं इस तालाब में नहाने जा रही हूँ। पहले ये तालाब कितना ज़्यादा गंदा रहता था ना, लेकिन आज तो बहुत ही ज़्यादा साफ है, इसलिए मैं नहाने आ गई। वैसे इस तालाब को किसने साफ किया है? मैंने साफ किया है प्रीति दीदी। अरे वाह, तुम तो बहुत अच्छी हो, अच्छा किया इस तालाब को साफ कर दिया, अब नहाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। <laughs>
नैन्सी, बाद में अपनी तारीफ करवाना, पहले यहाँ से जल्दी चलो, बहुत सारे बच्चों को बुलाना है, चलो जल्दी।
इधर मायरा हर्ष बैठकर मक्खन खा रहे हैं।
मायरा, ये मक्खन कितना अच्छा लग रहा है ना, मन तो कर रहा है सारा मक्खन खा जाऊं।
तो मन कर रहा है तो खा लीजिए, इसमें मुझसे क्या पूछ रहे हैं भैया? आ मैंने बहुत ज्यादा मक्खन खा लिया, अब नहीं खाऊंगी। क्या हुआ मायरा, अब नहीं खाने का मन कर रहा है क्या? हाँ नानी माँ।
अब मैं भी मक्खन नहीं खाऊंगा मायरा, मुझे नहाने का मन कर रहा है।
तो रहने दो हर्ष, जबरदस्ती मत खाओ।
मम्मी मेरा स्कूल ड्रेस खोल दीजिए, मैं पापा के साथ नहाने जा रहा हूँ। अरे इस मौसम को क्या हो गया है, बारिश नहीं हो रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी लग रहा है और लाइट भी चली गई है, पंखा भी नहीं चल पा रहा है, घर में रहना मुश्किल हो रहा है, मैं बाहर घूमने जा रही हूँ। हर्ष कहाँ हो? अरे हर्ष तो मम्मी से बातें कर रहा है। हर्ष इधर आओ, मैं तुम्हें कुछ कहना चाहता हूँ।
नैन्सी भी आ जाती है। मायरा, मायरा कहाँ हो? अरे रवि, हर्ष देखो रवि बुला रहा है।
रवि तुम इधर आओ। रवि क्या बात है? रवि इधर आओ ना, बैठकर बातें करते हैं। चलो नैन्सी, हर्ष बुला रहा है। हाँ हर्ष अभी आया।
क्या बात है नैन्सी, बहुत ज़्यादा खुश लग रही है, मैं अभी जाकर पूछती हूँ। मायरा भी नैन्सी के पास जाने लगती है।
हर्ष ये क्या, तुम्हारा तो नाक बह रहा है। अरे नहीं रवि, मेरा नाक नहीं बह रहा है, वो मैं मक्खन खाया था, वहीं लगा हुआ है।
क्या मक्खन? मुझे भी मक्खन खाना है। अरे क्या बातें हो रही है यहाँ पर, क्या कोई मुझे बता सकता है? मायरा मक्खन बाद में लाना, चलो पहले मैं तुम्हें कुछ दिखाती हूँ। नहीं नैन्सी, पहले मैं तुम्हें मक्खन खिलाऊंगी, उसके बाद कुछ बताना, मैं अभी लेकर आती हूँ। मैंने प्लेट में मक्खन बचा कर रखे हैं, वही नैन्सी को दे देती हूँ। गीता चलो हम दोनों भी चलकर कल पर नहा लेते हैं, कार्तिक नहा लिए होंगे। हाँ मौसी, टंकी का पानी एकदम आग की तरह गर्म हो गया है, कल पर ही नहाना अच्छा होगा, चलिए कल पर ही चलकर नहा लेते हैं। हाँ ठीक है गीता।
अरे वाह, मक्खन तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा था।
अरे कितनी देर कर रहे हैं आप लोग, अब जल्दी चलिए।
अच्छा ठीक है रवि, जल्दी चलो। आखिर ये रवि क्या दिखाना चाहता है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
सारे बच्चे जाने लगते हैं। सभी बच्चे ताजमहल के पास आ गए हैं।
क्या सच में रवि ये तुमने बनाया है? तुमको क्या लगता है हर्ष, मैं कुछ नहीं बना सकता क्या? रवि, मैंने ऐसा कब कहा कि तुम कुछ नहीं बना सकते हो? मैं तो बस पूछ रहा हूँ, क्या सच में ये तुमने बनाया है? ये तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। मैंने अकेले नहीं बनाया हर्ष, मैं और नैन्सी ने मिलकर बनाए हैं।
पूनम, नैन्सी और रवि मिलकर तो कमाल ही कर दिए। मुझे नहीं लगा था कि वो दोनों इतना बड़ा ताजमहल बना लेंगे। हाँ पिंकी, मुझे तो अभी तक यकीन नहीं हो रहा है कि रवि और नैन्सी ने मिलकर बनाए हैं। सभी बच्चे मिलकर रवि और नैन्सी का बहुत ज़्यादा तारीफ करते हैं। <laughs> तुम लोगों को thank you. <laughs>